Twins my world के साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें, फिर बेल आइकन को दबाइए।
Hlo dosto, मैं Harshita और आप देख रहे हैं Twins my world. आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है क्योंकि मैं आपसे कुछ पर्सनल तरीके से बातें करने वाली हूँ जो शायद कहीं ना कहीं बहुत सारे कपल्स, बहुत सारे जो प्रेमी प्रेमिकाएं हैं उनके मन में ये क्वेश्चन आता है। बहुत सारे लोगों ने कई बार गलत कदम भी उठाए हैं, उन सब के बारे में एक अवेयरनेस मैं फैलाना चाहती हूँ, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो देखिएगा, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है बट डेफिनेटली आपके काम की होगी, तो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि फेब्रुअरी जो मंथ होता है वो एग्जैक्टली प्यार का मंथ कहलाता है। बहुत सारे लोगों की जो दबी हुई फीलिंग होती है वो कहीं ना कहीं इस मंथ में वो इजहार कर देते हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि जो फोर्टीन फेब का जो दिन आता है, जिसे हम वैलेंटाइंस डे के नाम से जानते हैं, वैलेंटाइंस डे में बहुत सारे लड़के या बहुत सारी लड़कियां हिम्मत करके अपने दिल की बात ज़रूर कहते हैं। और बहुत सारे लोगों को फोर्टीन फेब का ही नहीं बल्कि सात तारीख के बाद से ही उनकी एक्साइटमेंट शुरू हो जाती है। इनफैक्ट पहले से ही, क्योंकि सात तारीख के बाद से वो सारे डेज़ को मनाते हैं, फोर्टीन फेब तक मनाते हैं। तो बहुत सारे लोग जिनको कभी ना कभी किसी ना किसी से प्यार हुआ है, ऑब्वियस सी बात है सबको होता है, उनकी लाइफ में एक ऐसा पार्टनर ज़रूर आता है जिसको वो दिल से चाहते हैं, जो एक दोस्ती के हद से भी ज़्यादा होती है। लेकिन आज सवाल उठता है कि क्या प्यार क्या होता है? आप जानते हैं प्यार क्या होता है? अगर किसी से ये पूछेगा तो सबके अलग-अलग डेफिनेशन है, सबके अलग-अलग विचार हैं। लेकिन आज का जो मैं संदेश फैलाना चाहती हूँ पूरी दुनिया से, जो भी लोग प्यार में पड़ चुके हैं उनके लिए एक बहुत ही ज़रूरी सूचना कि जब भी आपको किसी भी पर्सन से ऐसा फीलिंग हो कि ये चीज़ें दोस्ती से ज़्यादा बढ़ रही हैं, तो पहले तो आप जज करिए कि आपने क्या सही पार्टनर चुनाव किया है या नहीं किया है। क्योंकि कई बार ऐसा भी हो जाता है कि हम किसी पर्सन का चुनाव तो करते हैं, लेकिन क्या पता वो इंसान रियली में अच्छा नहीं हो। अगर कभी-कभी ऐसा होता है कि हम बहुत अच्छे पर्सन से हम अटैचमेंट उनके साथ हो जाती है, उनके साथ हम दोस्ती से ज़्यादा सोचने लगते हैं, लेकिन हमेशा ये बात का ध्यान रखिए कि क्या आप उस व्यक्ति से शादी कर सकते हैं। अगर आपका जवाब ना में आता है तो उस relationship को वहीं पर छोड़ दीजिए, क्योंकि ऐसा होता है कि ये दबी हुई फीलिंग सिर्फ अपने मन में रखिए, आप उन तक बिल्कुल भी मत पहुंचाइए। क्योंकि अगर आप उनसे शादी नहीं कर सकते हैं, आप शादी किसी और से करने वाले हैं और कहीं ना कहीं दिल में प्यार किसी और के लिए है, तो ये सिर्फ एक ज़िंदगी नहीं बल्कि तीन-तीन ज़िंदगियाँ ख़राब हो जाती हैं। तो इस फीलिंग को वहीं पर दबा दें। और आप सभी जानते हैं कि अभी जो टाइम जो आ रहा है, एक्साइटमेंट का टाइम आ रहा है, बहुत लोग के मन में नई उमंग होती है, बहुत सारी चीज़ों के लिए होती है। लेकिन फिर भी अगर आप उस पर्सन से शादी नहीं कर सकते हैं, अगर वो पर्सन कहीं ना कहीं, देखिए बहुत सारे जो लोग होते हैं वो प्यार तो कर लेते हैं, करना नहीं होता है, वो खुद से हो जाता है, किसी के लिए फीलिंग्स खुद से आ जाती है, हम नहीं जानते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको किसी के पर्सन के लिए ऐसी फीलिंग आ रही है तो आप ये चीज़ें हमेशा याद रखिए कि आप उससे अगर शादी नहीं कर सकते हैं तो आप इस फीलिंग्स को दबा दीजिए। जी हाँ, मैं सही बात बोल रही हूँ, बाद में आपको बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है। और रही बात कि हर प्रेमी सही इंसान नहीं होता, और अगर सही इंसान हो भी जाए तो वो अगर बाद में आप किसी और से शादी करते हैं तो आप उस पति को भी हंड्रेड परसेंट अगर नहीं दीजिएगा तो उसके तरफ भी आप एक नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। क्योंकि देखिए, अगर शादी का जो बंधन होता है वो काफ़ी पवित्र बंधन होता है, इसमें किसी तरह का छल, किसी तरह का धोखा नहीं चलता। आपकी नींव सच्चाई से भरी होनी चाहिए। आप अपनी जो दिल की फीलिंग है उनके सामने कहिए, लेकिन हाँ, इसमें भी आपको एक कंडीशन है कि सारे लोग अच्छे पति भी नहीं होते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके साथ जिसकी शादी हुई है वो एक अच्छा जीवन साथी हो, और कोई ये भी ज़रूरी नहीं है कि आपने जिससे के साथ जो प्यार का, जिसको आपने इतना चाहा दिल से, वो भी एक सही पर्सन हो। आप जज करना आप सीखिए कि आप किस व्यक्ति के साथ ज़्यादा अटैच हो रहे हैं, क्योंकि हर प्रेमी एक अच्छा प्रेमी भी नहीं होता और हर पति एक अच्छा पति भी नहीं होता। इस बात का आप शुरू से ध्यान रखिए और कुछ ऐसे गलत कदम ना उठा लीजिए जिसका शायद आपको हर्जाना बाद में भुगतना पड़े। तो बेहतर है, देखिए बहुत सारे लोग होते हैं जो शादी के बाद समझ जाते हैं कि नहीं, वो जो पर्सन है, जो प्रेमिका है, वो अब किसी और की पत्नी है, उसके तरफ उसकी उनकी अलग दायित्व है। उस केस में जो अगर अच्छे प्रेमी होते हैं, जिन्होंने कभी ना कभी दिल से उस लड़की को चाहा होता है, वो सिर्फ उसकी खुशी देखते हैं। लेकिन मैंने अभी आपको क्या कहा कि <clears throat> हर प्रेमी एक अच्छे प्रेमी नहीं होते हैं। बहुत लोग ऐसे होते हैं जो कि शायद आपके पास्ट का बहुत सारे तरह से गलत मिसयूज़ कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि आप जो बातें उनसे शेयर करें हैं या फिर जो फीलिंग्स आपने शेयर की है, चाहे वो कोई सी भी फीलिंग्स हो, तो ज़रूरी नहीं कि आपका प्रेमी बहुत अच्छा ही हो। आप किसी गलत हाथ में भी पड़ सकते हैं, तो वो कहीं आपका मिसयूज़ ना करे, और अगर मिसयूज़ करे और आपके पति को या बहुत सारे लोगों को इसकी खबर हो जो कि सही नहीं है। और ये भी मैं कहती हूँ कि बहुत सारे पति गलत भी नहीं होते और बहुत सारे पति समझदार भी नहीं होते। तो कहीं ना कहीं किसी भी पर्सन के मन में ये चीज़ खलती है कि उसकी पत्नी किसी और से प्यार करती थी, तो वो सारी चीज़ें भी आप उस समझदार व्यक्ति से कहिए जब आपको लगेगा कि ये इंसान आपके प्यार को समझने के काबिल है, आपकी फीलिंग्स को समझने के काबिल है। इसलिए आप बेहतर हो कि ये सारा झंझट ही छोड़ के स्टार्टिंग में ही अपने दिल को रोक लीजिए, क्योंकि देखिए एक गलत कदम आपकी पूरी तीनों ज़िंदगियां ख़राब हो सकती हैं।
और बहुत सारे केसेस में ऐसा भी देखा गया है कि पति का भी बहुत ज़्यादा बुरा व्यवहार रहता है उस लड़की के लिए, उस पत्नी के लिए, जो कि ज़िंदगी को आगे बिताना उनके लिए संभव नहीं होता है। तो बहुत सारी लड़कियों ने भी सुसाइड कमिट किया है या बहुत सारे प्रेमी हैं जिन्होंने भी सुसाइड कमिट किया है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ना, वो एक तरह का आपके relationship को बहुत हैम्पर कर देती है। तो अपने दिमाग को आप clear and crystal and clear रखिए कि आप जिस इंसान से आप ज़्यादा अटैच हो रहे हैं, क्या वो इंसान इस मोहब्बत के, इस प्यार के काबिल है। अगर वो काबिल है तो ही आप आगे बढ़िए, या फिर आप उनसे शादी कर सकते हैं, आप उसे अपना जीवन साथी मान सकते हैं, आपके घर वाले, आपकी society अगर उसे एक्सेप्ट करती है तो ही उस प्यार को आप पहले इस्टेब्लिश करिए, एक रिश्ते का नाम दीजिए। और जो लोग शादी के पहले कुछ गलत हरकतें करते, कुछ लिमिट क्रॉस करते हैं, उन लोगों से मैं यही बात बोलना चाहती हूँ कि आपकी कोई भी हरकत, आपकी कोई भी एक्टिविटी जो कि एंटी सोशल हो सकती है, उसको प्लीज़ मत करिए। आप किसी छोटे से छोटे ऐप को यूज़ कर रहे हैं या फिर अगर आप किसी कोई भी चीज़ कर रहे हैं, उसमें बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं, कम्युनिटी गाइडलाइंस होती है। वो क्यों होती है कि आपको एक सामाजिक दायरे में रहना है, उसके अनुसार से आप मूव करो। उसी तरह से समाज के भी कुछ नियम हैं, कुछ कानून हैं, तो आप कुछ ऐसी हरकतें ना करें जिससे कि परेशानी हो आपको, आपके घर वालों को या बहुत लोगों को। और हर प्रेमी एक अच्छा प्रेमी नहीं होता और हर पति एक अच्छा पति नहीं होता, इस बात का ख्याल आप ज़रूर रखें। और आप किसके साथ कितना ज़्यादा अटैच हैं ये आपका पर्सनल ये है, लेकिन फिर भी आपके अटैचमेंट में एक सीमा, एक लिमिटेशन काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। किसी से प्यार करना गलत नहीं है, लेकिन हाँ, आपको प्यार है या इन्फैचुएशन है, इसका भी आप डिफरेंस ज़रूर रखें। कई बार ऐसा भी होता है कि हम किसी लाइफ के स्टेज में जा रहे होते हैं, हमारे उम्र का भी कच्चापन होता है कि हमें कोई भी पर्सन जो हमें अट्रैक्टिव लग रहा है या फिर उसकी एक दो मीठी बातें अगर अच्छी लग गई तो हमें उन, वो प्यार लगता है, बट एग्जैक्टली ये प्यार नहीं है। सच्चा प्यार आखिर होता क्या है? सच्चा प्यार की कोई डेफिनेशन नहीं होती है, लेकिन प्यार सारे मतलबों को, सारे टर्म्स एंड कंडीशन से ऊंचा होता है, वो कुछ सोचता नहीं है। जैसे आप एक सच्चे प्यार का एग्जाम्पल देख लीजिए, एक माँ का अपने बच्चे के प्रति प्यार, क्या ये सच्चा प्यार नहीं है? डेफिनेटली है। अगर बच्चे को भूख लगती है तो तड़प उसकी माँ को होती है। इस प्यार को आप समझिए। एक पिता की जिम्मेदारी अपने बच्चों के प्रति कि आज मेरे बच्चे का एडमिशन है, मुझे कैसे भी करके उसका एडमिशन कराना है, उसके लिए इतना ज़्यादा फिक्र होना, ये सब सोचना, क्या ये प्यार नहीं है? जी हाँ, यही प्यार है। तो आप सही प्यार की पहचान करें और ये ना कि आपके कुछ एक महीने, दो महीने, पाँच महीने, एक साल का प्यार के पीछे आप जो सच्चा प्यार है उसको कहीं ना कहीं खो दीजिए।
और एक एग्जाम्पल और बोल रही हूँ, अभी बहुत सारे गाने ऐसे चलते हैं कि अभी मैं किसी और का हूँ फ़िलहाल। अब बताइए, अगर किसी लड़की ने अगर किसी लड़के से शादी की, किसी दोनों पति पत्नी हैं, वो फ़िलहाल के लिए होता है क्या? ये जन्मों जन्म का रिश्ता होता है। और पति और पत्नी के ऊपर बहुत सारे हज़ारों जोक बन गए हैं। लेकिन क्या आप सोचते हैं कि माँ बाप के बाद अगर कोई सच्चा प्यार कर सकता है तो वो आपका पति और आपका जीवन साथी ही हो सकता है, चाहे वो पति हो चाहे पत्नी हो। आपके हर एक सुख दुख में वो साथ देने वाली होती है। बाकी सब कुछ और मायने नहीं रखता है कि आप कितना ज़्यादा उनके साथ एक्सप्रेसिव हैं, नहीं हैं। लेकिन हाँ, रियल प्यार क्या होता है, जो सच्चा प्यार जो होता है, जो सच है, कभी बदल नहीं सकता है। जो बदल नहीं सकता है, जो ट्रूथ है, वही तो सच्चा प्यार है कि किसी के दूर रहने पे भी, किसी के नाराज़ रहने पे भी, या किसी के गुस्सा जाने पर भी अगर प्यार ख़त्म नहीं होता, कम नहीं होता, इज़्ज़त उतनी ही रहती है, प्यार उतना ही रहता है, तो यही प्यार है ना सच्चा। पति पत्नी का प्यार क्या होता है, बहुत सारे जोक्स बन गए, लेकिन सच सच एक बात बताइएगा दिल से कि अगर पत्नी नाराज़ हो या पति नाराज़ हो, कितनी भी दूरी आ जाए, शहरों की दूरी हो सकती है, अगर किसी बात का तनाव हो जाए, लेकिन क्या एक दिन भी बिना बात किए दोनों रह सकते हैं? नहीं रह सकते हैं ना। किसी की तकलीफ़ बढ़ जाए, किसी को कुछ हो जाए, शरीर में तकलीफ़ हो, कुछ भी हो, कोई भी परेशानी हो, आपके साथ कौन खड़ा रहता है? सिर्फ पति ही तो हैं जो आपका साथ देते हैं। तो क्यों ना उन असली रिश्तों की पहचान की जाए जो रियल में वैलेंटाइन डे के हकदार हैं। और डेफिनेटली मैं ये भी कहूँगी, आपके भाई बहन, आपके जो रिश्तेदार हैं, जो करीबी जो रिश्तेदार हैं, उन सबको संजो के रखिए, आपको डेफिनेटली उनमें सच्चा प्यार दिखेगा। कुछ लोग इतने पागल होते हैं, मैं बता दूं, छोटे छोटे ड्यूरेशन के लिए, एक साल दो साल का कमिटमेंट, तीन साल का relationship के लिए वो पूरे पच्चीस साल के रिलेशंस को ख़त्म कर देते हैं। अपने आप को मार डालना, सुसाइड करना, कि पागलपन नहीं है तो और क्या है। जो लोग आप, जो व्यक्ति माँ बाप, पति पत्नी, भाई बहन आपके प्यार के लिए, आपकी मुस्कुराहट के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हैं, झगड़ा भी करते हैं, लेकिन हक से आपको कुछ देते हैं, हक से आपको चढ़ के नहीं तुमको ये रखना ही पड़ेगा, तुमको ये करना ही पड़ेगा, ये प्यार नहीं है तो और क्या है। ये सब प्यार ठुकरा के लोग एक दो साल तीन साल के relationship को उसको ही सिर्फ याद रखते हैं और उसके लिए अपनी जान भी गंवा देते हैं। लेकिन क्या उनके बीमार रहने पे उनकी माँ ने, उनके पिताजी ने वो सेवा नहीं की, वो प्यार नहीं किया? उस प्यार को पहचानिए, अपने माँ बाप की कद्र करिए, पति की इज्जत करिए, भाई बहनों से प्यार करिए।
इससे बढ़ के और कुछ नहीं है। जैसे जैसे आप जीवन के बहुत ज़्यादा पड़ाव पे जाने लगेंगे, साठ साल, सत्तर साल, अस्सी साल, उस समय आपको पता चलता है कि आपका असली relationship ही आपकी अपनी ताकत है। इस ताकत को पहचानिए और डेफिनेटली आप समझिएगा कि वैलेंटाइन डे का क्या मतलब होता है। उम्र का पड़ाव होता है, अभी बहुत सारे लोगों को एक्साइटमेंट होगी कि अभी सात तारीख के बाद से वो चौदह तारीख तक पता नहीं उनका क्या क्या प्लान होगा। लेकिन फिर भी मैं आपको एक बात बताऊंगी, अगर आप किसी को कमिटमेंट नहीं दे सकते हैं, किसी से शादी नहीं कर सकते हैं, तो फीलिंग को रोक लीजिए, क्योंकि ये फीलिंग आपको बर्बाद कर सकती है। अगर आपको किसी से अटैचमेंट ही करना है, अपने पति में ही ढूंढिए अपना असली प्यार, अपनी पत्नी में ढूंढिए। कि बहुत लोगों का ये होता है मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, रोने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपकी शादी हो जाएगी, वो पत्नी आपकी care करेगी, आपके सुख दुख में आपका साथ निभाएगी, तो आपको किसी गर्लफ्रेंड और इसका कोई ये नहीं रहेगा। आपका सच्चा प्यार आपको सही टाइम मिलते आपको मिल जाएगा। सही वक्त का इंतज़ार कीजिए, डेफिनेटली आपके लाइफ में वो लाइफ पार्टनर आएगा, बिलीव करिए। और हाँ, अगर मैं आपसे यही आज की वीडियो में संदेश देना चाहती हूँ कि अपने लिमिटेशन को बिल्कुल भी क्रॉस मत करिए, क्योंकि कई बार चीज़ें इतनी ज़्यादा वर्स्ट हो जाती हैं। जैसे वर्स्ट की मैं बात बताऊँ कि बहुत लोग अपने गलत गलत काम भी कर लेते हैं जो कि सही नहीं है समाज के इसमें। और अगर कोई जो लड़का है वो नाबालिग है या लड़की नाबालिग है, उस केस में उनको रेप के भी चार्जेस लग सकते हैं, बहुत सारे कोर्ट केसेस भी हो सकते हैं, जिस समय आपका पूरा करियर चौपट हो सकता है, पूरी अच्छी खासी ज़िंदगी चौपट हो सकती है, क्योंकि कोई चीज़ कभी इंसान नहीं भूलता। कोई गलती हो जाती है पर्सन से, वो कभी भूलता नहीं है, सिर्फ नज़रअंदाज किया जाता है। तो वो कभी ना भूलने वाली जो चीज़ होती है उसको आप अपने लाइफ में कभी वो सीन ही मत लेके आइए जिसके साथ ये सारी प्रॉब्लम हो जाए। बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन से बचने के लिए आपको अपने दिल पे कंट्रोल करना पड़ेगा। वैलेंटाइन डे मनाइए, लेकिन सही वक्त आने पर, जब आपको लगेगा कि नहीं ये सही इंसान है, ये सही वक्त है, आपके परिवार वाले राज़ी हैं, तो डेफिनेटली ये वैलेंटाइन डे काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। तो होप आपको मेरा ये लंबा <laughs> चौड़ा सा वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर किसी भी तरह की और भी पर्सनल बातें जो आप मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल करिएगा कि कोई रियल प्रॉब्लम जो उसका मुझे सॉल्यूशन देना चाहिए या उसके ऊपर मेरे व्यूज़ क्या हैं, वो डेफिनेटली मेरे उसके मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगी। या pregnancy related health issues anything, वो सब कुछ आप मुझसे शेयर कर सकते हैं। और चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए thanks for watching Twins My World. Thank you so much.